नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा यहाँ पे आप सभी के साथ IT stocks को लेकर। आज बाजार में आपने इंडेक्स लेवल पे पॉजिटिव मोमेंटम देखा है एंड ब्रॉडर बेस कहीं ना कहीं आप देखेंगे, चाहे small cap, Nifty, mid cap, bank Nifty, सब में कहीं ना कहीं अच्छा मूव है। लेकिन उसके बावजूद मार्केट जो कहीं ना कहीं आप देखेंगे, मार्केट डेप्थ देखें तो एडवांस शेयर्स अराउंड 1065 है और डिक्लाइनिंग शेयर्स 923 है, तो ऑलमोस्ट वन इस टू वन के रेशियो में गिरे हैं एनएसई पे स्टॉक। तो कोई ज्यादा खास भी आज रैली नहीं हुई है, मतलब मार्केट में जो दिख रहा है वो है नहीं एक्चुअली में। अगर मैं निफ्टी की पर्टिकुलरली बात करूं तो 23 शेयर्स नेगेटिव हैं, जिसके सामने आपको 27 शेयर्स पॉजिटिव दिखे हैं, तो almost similar kind of situation रही है। लेकिन ऐसे में हम बात करेंगे एक सेक्टर के बारे में जिसमें पिछले 4-5 दिन से आप कंटिन्यू गिरावट और प्रॉफिट बुकिंग आप कह सकते हैं होते हुए दिख रही है, वो है IT sector. अब सवाल ये उठता है क्या ये IT sector से निकल जाने का समय आ गया है दोबारा से, क्योंकि आपने देखा नीचे से अच्छी रिकवरी आई IT stocks में और फिर कंटिन्यू गिरावट चल रही है, तो क्या ये समय है अपना पैसा प्रॉफिट बुक करें और निकल जाएं? क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं हम टॉप पे तो नहीं बेच सकते, लेकिन टॉप अब नीचे से यहां से 4-5% ऊपर हो गया है और घूम रही हैं स्टॉक्स, तो क्या ये समय निकलने का या फिर ये दोबारा से समय एंटर करने का, जो कि मोमेंटम तो पॉजिटिव ही चल रहा है, इसी के ऊपर बात करता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर हो सकें फटाफट से, मात्र 400 दूर हैं आप, हम, ये जर्नी बहुत जल्दी रही है। और एक चीज और कहना चाहूंगा, आप सब्सक्राइब ना करो करो आप, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन इस सैटरडे यानी कि परसों शाम 7 बजे कुछ स्पेशल अनाउंसमेंट है मेरी तरफ से, 1 लाख सब्सक्राइबर की खुशी में अभी हुए नहीं है, बट ठीक है हम अज्यूम कर रहे हैं कि हो जाएंगे। और एक स्पेशल अनाउंसमेंट है प्लस लाइव सेशन है शाम को 7 बजे सैटरडे, तो प्लीज़ आप लोग जरूर आइएगा। जो भी आपकी मार्केट से रिलेटेड क्वेरी है, जो भी आप मेरे से बात करना चाहते हैं, वो प्लीज़ जरूर रहिएगा शाम 7 बजे परसों। ये मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता था और मैं शायद अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, मतलब हर वीडियो में ये शेयर करूंगा आप सभी के साथ, ताकि हमारी हर पब्लिक तक ये बात पहुंच पाए। अच्छा, अभी आते हैं IT sector. पहले तो सेक्टर की बात करता हूँ, लगभग एक चौथाई परसेंट गिरकर बंद हुआ है आज IT sector 30,115। अगर मैं सेक्टर के टेक्निकल्स लेवल देखूंगा तो 29,262 का लेवल ऐसा है जो 100 डीएमए है, और 200 डीएमए देखें तो 32,540 का, यानी कि यहां से अराउंड दो हजार, ढाई हजार मैं कह सकता हूं, ढाई हजार पॉइंट्स ऊपर है, जो कि ऑलमोस्ट आठ आठ नौ परसेंट होता है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो मोमेंटम है वो अभी IT sector की बात करें, IT stocks की, पॉजिटिव है, क्योंकि नेगेटिव कुछ भी नहीं है। गिरावट क्यों हो रही है फिर? तो इसके पीछे के दो रीजन है। नीचे से अच्छा आपने रिकवरी देखी, अब हल्की प्रॉफिट बुकिंग कंसोलिडेशन चल रहा है। वन साइडेड स्टॉक बहुत रेयर ही भागते हैं और मार्केट ऐसी नहीं है कि मतलब भाग ही जाए। आप भी देख रहे हो अठारह नौ सौ भाई लगाया निफ्टी ने, अभी अठारह छह सौ पे है और कंटिन्यू गिरावट ही हो रही है। एडवांस और डिक्लाइनिंग शेयर्स ऑलमोस्ट हमेशा बराबर ही रहते हैं। अब दो चार दिन क्या होगा, मार्केट कंसोलिडेशन में चले जाए, स्टॉक्स चलेंगे, वो देखना होगा कि कब होता है, ऐसा होना चाहिए। और मार्केट में एक चीज जो मैं नोटिस कर पा रहा हूं अपने एंड से, शायद आप भी कर पा रहे होंगे, कि वॉल्यूम्स हैं ही नहीं। ऐसा लग रहा है कि कोई काम ही नहीं कर रहा। निफ्टी पचास सत्तर पॉइंट में पूरे दिन घूमता रहता है। शेयर्स आप, अगर मैं IT stocks में टीसीएस की बात करूं तो बारह लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, बीस लाख का एवरेज वॉल्यूम है, यानी कि आधे, ऑलमोस्ट आधे शेयर्स ट्रेड हो रहे हैं। सेकंड इन्फोसिस, जिसमें कहीं ना कहीं कॉर्पोरेट एक्शन भी गोइंग ऑन है। अब कल से आपको पता है बायबैक ओपन हो गया, उसके बाद भी आज बयालीस लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, एवरेज साठ लाख शेयर्स का, यानी कि वॉल्यूम्स मिसिंग है बिल्कुल। HCl Tech की बात करें तो सत्रह लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, उनतीस लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है। विप्रो की बात करें तो अराउंड नाइनटीन लाख, फोर्टी फोर लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं और एवरेज वॉल्यूम लगभग सड़सठ लाख शेयर्स का। तो वॉल्यूम्स मिसिंग है, फिर क्या करें हम? सिंपल सी बात है, विदाउट वॉल्यूम ये फॉल हो रहा है, दैट मींस कोई सेलिंग प्रेशर नहीं है, केवल या तो प्रॉफिट बुकिंग है या कंसोलिडेशन है, इन दो में से एक चीज है। तो आपको यहाँ बिल्कुल भी घबराना या टेंशन नहीं लेनी है। आपके पास शॉर्ट में बोलूंगा, जो भी IT stock है, या टेक महिंद्रा है, HCl Tech है, विप्रो है, इन्फोसिस है, कोई भी लार्ज कैप IT stock है, आप सिर्फ बने रहिए। मेरे हिसाब से सिंपल सी बात है और आपको बिल्कुल भी डरने घबराने की जरूरत नहीं है। आपका पैसा यहाँ पे बनेगा, कहीं नहीं जाने वाला है। ये स्टॉक आपको पैसा बना के देंगे। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से मुझे यहाँ से दो स्टॉक बहुत पसंद आते हैं, एक पहला टीसीएस और दूसरा, आ, इन्फोसिस। एक और चीज बोलना चाहूंगा, IT stock में मैंने एक बार वीडियो बनाई थी और आज मैं फिर एक वीडियो बनाऊंगा जहां मेरे पास दो ऐसे स्टॉक हैं जो यहां से आपको डबल हो सकते हैं, यानी कि क्वालिटी है, IT है, कैश रिच कंपनी है, डेट फ्री कंपनी है, जो कि IT stocks maximum होते हैं, और ऊपर से अच्छा खासा करेक्ट है और वैल्यू इतनी है कि आपका पैसा डबल कर देंगे। तो please stay tune with us and thank you so much for watching this video. Have a great day guys.